ये इंडी गडबंदन वाले देश की सुरक्षा के लिए बहुत बड़ा खत्रा है ये कश्मीर में फिर से तीन सो सतन लागू करने की बात कर रहें इने फिर से कश्मीर में आतंगवाच चाहिए ये फिर से पाकिस्तान तो दोस्ती के पैगाम बेगेंगे उन्हें गुलाब के फूल बेगेंगे और पाकिस्तान बम दमाके करता रहेगा ये कॉंग्रेस वाले कांप रहे बहुत बड़ा खत्रा है आप देखिए कॉंग्रेस का एजेंडा क्या है ये कश्मीर में फिर से तीन सो सतन लागू करने की बात कर रहे हैं इन्हें फिर से कश्मीर में आतंगवाच चाहिए इन्हें फिर से कश्मीर को अलगावादियों को सौपना है फिर से पाकिस्तान तो दोस्ते के पैगाम बेजेंगे उन्हें गुलाब के फूल बेजेंगे और पाकिस्तान बम दमागे करता रहेगा देश पर आतंगरी हमले होते रहेंगे कॉंग्रेस कहीगी कुछ भी हो बास्ची तो करनी ही होगी इसके लिए कॉंग्रेस ने अभी से माहूल बनाना शुरू कर दिया है कैसे कैसे बयान ये अभी से देने लगे है इनके नेता कह रहे हैं पाकिस्तान के पास एटम बम है अब ये सुनकर के आपको हसी आती एक नहीं आती है आती एक नहीं आती आपको किसी को भी पाकिस्तान के पास एटम बम है यह सुनकर के डर लगता है क्या किसी को डर लगता है क्या किसी इंदुस्तानी को डर लगता है क्या यह कॉंग्रेस वाले कांप रहे बलो कि ऐसे लोग देश चला सकते हैं क्या ऐसे लोग देश को शुरुच्छा दे सकते हैं कि इनके लोग कहते हैं पाकिस्तान से दर करके रहना होगा ये इंडी गड़बंदन वाले पाकिस्तान की भाषा बोल रहे हैं लेकिन ये भूल रहे हैं ये नया भारत है ये घर में घुश कर मारता है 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 अज हमाम पाहिं से ये अ को रहे ही लोग्बंदन विड़कर की करषब मारता है करता है नहीर फड़कर कisterा है